अमेजन की Great Freedom Festival sale चलेगी 6 से लेकर के 10 अगस्त तक और ये जो सेल है वो स्टार्ट हो गई है 5 अगस्त को रात के 12 बजे। इसमें आपको मैक्सिमम 40,000 तक का डिस्काउंट देखने को मिल जाएगा, 12 मंथ्स का नो कॉस्ट ईएमआई मिल जाएगा। अपना कोई लैपटॉप एक्सचेंज करना चाहते हो पच्चीस हज़ार तक मैक्सिमम लग सकता है। वहीं वारंटी एक्सटेंशन के ऑफर से स्टार्ट हो रहे हैं ढाई सौ रुपये से। एसबीआई का क्रेडिट कार्ड अगर आपके पास है तो दस परसेंट इंस्टेंट डिस्काउंट भी मिल जाएगा और इसकी लिमिट है दो हज़ार रुपये तक की, मतलब मैक्सिमम दो हज़ार रुपये तक का डिस्काउंट आपको मिल सकता है इंस्टेंट वाला। और चार हज़ार रुपये तक का डिस्काउंट आपको बैंक दे सकता है, वो अलग है इंस्टेंट वाले से। तो एसबीआई का कार्ड है तो ये सारे डिस्काउंट आपको मिल जाएंगे। हम इस वीडियो में उन लैपटॉप्स की बात करेंगे जो काफ़ी ज़्यादा पॉपुलर हैं, एक बढ़िया वैल्यू ऑफर करते हैं और अपने प्राइस को जस्टिफाई करते हैं। आपका कुछ फ़ायदा हो उन लैपटॉप्स को बाय करने के बाद। ऐसे बिल्कुल लैपटॉप्स हम सजेस्ट नहीं करेंगे जो खाली दिखने में अच्छे हैं, परफॉर्मेंस का कोई दम उनके अंदर है नहीं। तो इस तरह की चीज़ें हम अपने चैनल पर नहीं करते हैं, हम हमेशा अच्छे लैपटॉप्स ही रिकमेंड करते हैं और पिछले दो साल से मैं ऐसा ही कर रहा हूं और आप सब लोग मेरे वीडियोस काफ़ी पसंद करते हैं। अगर आप लैपटॉप बाय करने के मामले में काफ़ी ज़्यादा सीरियस हैं और एक जेन्युइनली अच्छा लैपटॉप चाहते हैं तभी आप इस वीडियो को देखिएगा, क्योंकि ये वीडियो जो है सिर्फ और सिर्फ सीरियस बायर्स के लिए है। वीडियो में टाइम स्टैम्प्स भी मैंने डाले हैं ताकि आपका टाइम बच जाए, तो आपका जो भी प्राइस सेगमेंट है उस सेगमेंट के हिसाब से आप नीचे देखना स्क्रॉल करके जहाँ पे स्लाइडर आता है तो वहाँ पे आप क्लिक करके देखना, आपको सारे टाइम स्टैम्प्स नजर आएंगे और अपने बजट के अकॉर्डिंग आप वहाँ पे सेगमेंट पे जा सकते हो। तो वीडियो शुरू करा जाए उससे पहले हो जाए हमारा intro. Hi, this is Arun and you are watching technical drops. अगर नए हैं आप चैनल पे, इतनी सी ही रिक्वेस्ट है, चैनल जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा। आज हम थोड़ा उल्टा काम कर रहे हैं तो प्लीज़ मुझे माफ़ कर देना, क्योंकि अभी जो वीडियो की शुरुआत होगी वो 150K से शुरुआत होगी, ऊपर से शुरुआत हो रही है, नीचे से शुरुआत होने की बजाय। एक्चुअली क्या हुआ, स्लाइड वगैरह सारी बन गई, अब मुझे नहीं पता कि कैसे उनको <laughs> एडजस्ट किया जाए, लेकिन फ़िलहाल जो है जैसा भी है वो आपके सामने मैं दे रहा हूँ। बेस्ट एनालिसिस देने की कोशिश करिए बस मैंने, आप इतना मानो। देखो सबसे पहले लैपटॉप मैंने लीजन 5 प्रो सेलेक्ट किया है। क्या रीज़न है इसे सेलेक्ट करने का? इस ये जो प्राइस है इसका लैपटॉप का 149 के प्राइस है, ठीक है। तो ये एक रीज़न है इस लैपटॉप को चूज़ करने का। हालांकि ये सेल वगैरह में आपको और कम का भी मिल जाता है, अभी पता नहीं क्या रीज़न है ये कम का नहीं मिल रहा है। तो Ryzen seven fifty eight hundred H आठ कोर सोलह थ्रेड वाला इसके अंदर प्रोसेसर है, R T X thirty sixty graphic card है, वन थर्टी फाइव वाट वाला, सिक्सटीन इंच की इसके अंदर डिस्प्ले लगी हुई है जो कि एक क्यू एच डी डिस्प्ले है। ये बहुत अच्छी बात है, ठीक है, हाईलाइट वाली बात है ये। वन सिक्सटी फाइव हर्ट्ज़ इसका रिफ्रेश रेट है, फाइव हंड्रेड निट्स की ब्राइटनेस है, hundred percent S R G B है, एच डी आर सपोर्ट है और कलर एक्यूरेट डिस्प्ले है। मक्स स्विच इसके अंदर आपको मिल जाता है, सिक्सटीन जी बी रैम मिल जाती है, ठीक है, थर्टी टू हंड्रेड मेगाहर्ट्ज़ वाली थर्टी टू जी बी तक बढ़ा सकते हो, one T B gen three N V M E S S D, Windows eleven, Office twenty one और four zone R G B keyboard. तो इतने सारे एट्टी वाट आवर की बैटरी, इतने सारे बढ़िया बढ़िया फीचर्स इस लैपटॉप के अंदर आपको मिल जाते हैं। काफ़ी प्रीमियम लैपटॉप है, इस प्राइस रैंक सेगमेंट का सबसे बढ़िया लैपटॉप है, टेस्टेड है, ट्राइड है और जो डिस्प्ले है ना वो बहुत ही ऑसम है। तो ये जो गेमिंग लैपटॉप है इसके थर्मल्स बहुत अच्छे हैं, ओवरऑल बहुत ही बढ़िया चॉइस है।
इस प्राइस रेंज में एक चालीस के आसपास भी अगर आप कोई लैपटॉप चाह रहे हो तो इस लैपटॉप को चूज़ करने की कोशिश करना। डिस्काउंट वगैरह लगा के हो सकता है कि ये लैपटॉप जो है आपको एक लाख पैंतालीस हज़ार, चालीस हज़ार तक के आसपास का पड़ जाए। अब नेक्स्ट लैपटॉप की तरफ बढ़ते हैं। नेक्स्ट लैपटॉप है strix g15। इसके अंदर क्या क्या मिलता है ये देखिए। सबसे पहली बात 145K का लैपटॉप है। इस प्राइस रेंज में ये भी लैपटॉप बहुत अच्छा है। Ryzen 7 6800H processor मिल जाता है, आठ कोर सिक्सटीन थ्रेड वाला, RTX 3060 graphic card है, 140 वाट की TGP है और 15.6 इंच इसका डिस्प्ले है, WQHD display है, 165 हर्ट्ज़ का रिफ्रेश रेट है, 3 मिली सेकेंड का रिस्पॉन्स टाइम, 100% DCI P3 वाला डिस्प्ले है। उसके अंदर भी बहुत कलर एक्यूरेट डिस्प्ले था जो भी मैंने लीजन 5 प्रो दिखाया, और इसके अंदर भी बहुत कलर एक्यूरेट डिस्प्ले है। तो बिल्कुल इस लैपटॉप को लेना बनता है। मक स्विच इसके अंदर आपको मिल जाता है, sixteen G B D D R five forty eight hundred mega hertz, thirty two G B तक बढ़ जाने वाली रैम इसके अंदर आपको मिल जाती है, one T B gen four S S D एक स्लॉट भी मिल जाता है, एम टी नाइन्टी वाट आवर की बैटरी है, विंडोज़ 11 इसके अंदर आपको मिल जाती है, ऑफिस 21 मिल जाता है और किलर चॉइस है एकदम इस प्राइस रेंज में, और बिल्कुल ये लैपटॉप लेना बन सकता है। ये वाला लैपटॉप जो है वो दिखने में ज़्यादा खूबसूरत है, इसके अंदर आरजीबी लाइटिंग वगैरह बहुत सारी मिल जाती है, और वो जो लीजन 5 प्रो है उसकी अपनी एक लीगेसी है, वो अपना एक दबदबा है उसका मार्केट के अंदर। लिक्विड मेटल यूज़ किया गया है इस लैपटॉप के अंदर, जिससे कि थर्मल्स को काबू में रखा जा सके, और काफ़ी प्रीमियम लैपटॉप है। इस वाले लैपटॉप का रिव्यू हम अपने चैनल पे कर चुके हैं, तो अगर मन बन रहा हो तो ऊपर आई बटन में लिंक दे दूंगा, रिव्यू देख लेना। मैंने फ्लैगशिप वाले लैपटॉप का रिव्यू करा है, थर्टी सेवेंटी टी आई है उसके अंदर, और Ryzen 9 6900HX है, मतलब खतरनाक लैपटॉप है वो एकदम। नेक्स्ट लैपटॉप है हमारे पास लीजन 5, ठीक है। ये जो लीजन 5 लैपटॉप है बहुत ही ज़्यादा पॉपुलर है, 129 के अभी इसका प्राइस चल रहा है। वैसे जनरली इसका प्राइस जो है 137 के समथिंग चलता रहता है, मतलब दस हज़ार रुपये कम का ही मिल रहा है, अभी ज़्यादा मिल रहा है बल्कि इसमें टू थाउजेंड रुपीज़ का कूपन भी इसके अंदर आपको मिल जाता है, तो फिर उस हिसाब से इसका प्राइस और कम हो जाता है, 127 के समथिंग का पड़ जाएगा ये आपको। Ryzen 9 5800H, आठ कोर सोलह थ्रेड वाला प्रोसेसर है, बहुत बेहतरीन है। RTX 3060 graphic card है, 135 वाट की TGP वाला। यहाँ मैं एक चीज़ आपको बता दूं, देखिए अभी जो ट्वेल्व जनरेशन वाले इंटेल वाले लैपटॉप हैं और जो AMD वाले लैपटॉप भी हैं, AMD वाले तो फिर भी ठीक हैं प्राइस में, लेकिन जो इंटेल वाले लैपटॉप हैं वो निहायती महंगे हैं। हालांकि फ़ीचर्स हैं उनके अंदर, चीज़ें ऑफ़र कर रहे हैं, लेकिन कहीं ना कहीं परफॉर्मेंस भी ठीक है, लेकिन क्या है प्राइस काफ़ी ज़्यादा है। तो अभी जो है प्राइस को सेटल होने दीजिए, लैपटॉप्स के प्राइस थोड़े काबू में आने दीजिए, फिर हम रिकमेंड करना शुरू करेंगे उनको। एक दो लैपटॉप मैंने डाले हैं, आगे वीडियो में दिख जाएंगे आपको, ठीक है। तो मक स्विच इसके अंदर आपको मिल जाता है, sixteen G B D D R four, thirty two hundred mega hertz RAM up to thirty two G B और two T B gen three S S D इसके अंदर आपको मिल जाती है। ये बहुत बढ़िया बात है, दो टी बी की एस एस डी, भाई साहब क्या ही परफॉर्मेंस देगी, बीस हज़ार रुपये की तो खाली एस एस डी लगी हुई है इसके अंदर। विंडोज़ 11 मिल जाती है, एट्टी वाट आवर की बैटरी मिल जाती है, अमेजिंग थर्मल्स हैं इसके एकदम, और बहुत प्रीमियम लैपटॉप है। ये लैपटॉप इस प्राइस रेंज में अगर ख़रीद रहे हो, कोई भी और लैपटॉप मत लेना, इसे ले लेना आंख बंद करके, बिल्कुल सेटिस्फाई रहोगे। नेक्स्ट लैपटॉप जो हमने चूज़ किया है वो है A17 2022, और करा क्यों है चूज़, ताकि उन लोगों को कुछ मिल सके जो नया लैपटॉप लेना चाहते हैं, उनको कुछ नयापन दिखे, कुछ नया मिले। तो 126 के इसका प्राइस है। Ryzen seven sixty eight hundred H, आठ कोर सोलह थ्रेड वाला प्रोसेसर है। अपनी प्रीवियस जनरेशन से करीब 10-15% एक्स्ट्रा परफॉर्मेंस निकालता है। बहुत बड़ा अंतर नहीं है, जैसे इंटेल का 11 जनरेशन कंपैरिजन में 12 जनरेशन में बहुत ही बड़ा डिफरेंस आ गया है, तो ऐसा कुछ नहीं है। लेकिन जो 5800H processor था वो अपने आप में बहुत कुछ था अपने टाइम पे, ठीक है। तो इसीलिए ये भी बहुत कुछ है अपने टाइम पे। ऐसा नहीं बोला जा सकता कि ये प्रोसेसर इंटेल आने के बाद बेकारी हो गए या फिर काम नहीं कर पाएंगे, ऐसा कुछ नहीं है। ये प्रोसेसर बहुत दमदार हैं अभी भी और 4-5 साल तक भी आपके आराम से कटवा देंगे। RTX 3060 140 वाट की TGP वाला इसके अंदर ग्राफिक कार्ड आपको मिल जाता है। 17.3 इंच का डिस्प्ले है, फुल HD है, ninety twenty by thousand eighty P resolution, one forty four hertz refresh rate, ढाई सौ निट्स की ब्राइटनेस, 45 NTSC। और मैं ना क्या करूँगा, जो मेन मेन फीचर्स हैं वही आपको बताऊंगा, ऐसे मैं पढ़ता रहूँगा सारे फीचर्स तो बहुत देर लग जाएगी। मक स्विच जो है इसके अंदर आपको मिल जाता है sixteen G B D D R five forty eight hundred mega hertz वाली रैम, जिसे थर्टी टू जी बी तक बढ़ाया जा सकता है। वन टी बी की gen three N V M E S S D, Windows eleven, ninety watt hour battery, amazing thermals हैं एकदम इस लैपटॉप के, और बिल्कुल आप इसे बाय कर सकते हो अगर करना चाहो। लेकिन जो लीजन मैंने आपको रिकमेंड करा ना दो T B S S D वाला, वो ज़्यादा रिकमेंडेड है इसके कंपैरिजन में, ठीक है। अगर नया खरीदने की चुल मच रही है तब लेना इसे, अदरवाइज वही लेना। नेक्स्ट लैपटॉप फिर हमने legion 5 चूज़ करा है, बिल्कुल सेम लैपटॉप है जो अभी मैंने आपको two T B S S D वाला बताया उसमें और इसमें डिफरेंस सिर्फ इतना है कि इसके अंदर वन टी बी की एस एस डी है, उसके अंदर दो टी बी की एस एस डी है, बस इतना ही डिफरेंस है और कोई डिफरेंस नहीं है। तो अगर ये वाला खरीदने का मन बन रहा हो ये ले लेना, वो मन कर रहा हो वो ले लेना। दस हज़ार रुपये का डिफरेंस है, तो वहीं एस एस डी भी डबल मिल रही है, और जितने की एस एस डी मिल रही है, मतलब जितना प्राइस बढ़ रहा है लगभग उतने की ही एस एस डी मार्केट से पड़ेगी। आप अगर बाय करके लगाओगे तो फिर अपने हिसाब से चूज़ कर लेना जो भी लेना हो आपको। नेक्स्ट लैपटॉप पे चलते हैं। नेक्स्ट लैपटॉप मैंने डेल का जी फिफ्टीन पचपन पंद्रह चूज़ करा है। एक लाख चौदह हज़ार रुपये इसका प्राइस है। Ryzen seven fifty eight hundred H, आठ कोर सोलह थ्रेड वाला जो है ये लैपटॉप है। R T X thirty sixty one twenty five watt की टी जी पी इसके अंदर मिल जाती है। Fifteen point six inch full H D ninety twenty by thousand eighty P, one sixty five hertz, three hundred nits और W V A hundred percent S R G B, मतलब एकदम कलर एक्यूरेट डिस्प्ले है। मन करे इसे बाय करने का। और अगर ऐसा लैपटॉप चाहते हो कि भाई जो है कंटेंट क्रिएशन आराम से कर लें, उसमें कलर एक्यूरेसी से रिलेटेड सारे काम उसमें अंदर हम कर लें, बहुत एंजॉयबल हो डिस्प्ले, तो है ये लैपटॉप वैसा, क्योंकि इसके अंदर फीचर्स उस तरीके के हैं। मक स्विच भी इसके अंदर आपको मिल जाता है। Sixteen G B D R D D R four thirty two hundred mega hertz वाली रैम, थर्टी टू जी बी तक बढ़ जाएगी। पाँच सौ बारह जी बी की gen three N V M E S S D मिल जाती है, विंडोज़ इलेवन मिल जाती है, Microsoft Office twenty one, eighty six watt hour की बैटरी और बहुत बढ़िया थर्मल्स हैं लैपटॉप के, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, एकदम प्रीमियम लैपटॉप है। मन करे तो ज़रूर बाय करना, करना चाहिए आपको बाय। नेक्स्ट लैपटॉप हमने चूज़ किया है tuf A one five twenty one और इसका जो प्राइस है करीब हंड्रेड थाउजेंड है इसका प्राइस जो है, और बिल्कुल एकदम बाय करने लायक लैपटॉप है। और Ryzen nine fifty nine hundred H X आठ कोर सोलह थ्रेड वाला फ्लैगशिप प्रोसेसर है इसके अंदर एकदम, R T X thirty sixty graphic card है, नाइन्टी फाइव वाट की टी जी पी है, बहुत बेहतरीन लैपटॉप है, ठीक है। 15.6 इंच का full H D ninety twenty by thousand eighty P, one forty four hertz refresh rate, ढाई सौ निट्स की ब्राइटनेस। डिस्प्ले तो देखिए टफ के अंदर आपको मिलेगी नहीं, hundred percent S R G B मिलती नहीं है आसानी से टफ के अंदर। बिल्ड विल्ड में ये लोग काफ़ी अपना दिमाग लगा देते हैं, पैसा खर्च कर देते हैं, तो फिर डिस्प्ले उस्प्ले में कॉम्प्रोमाइज़ कर लेते हैं, ठीक है। Sixteen G B D D R four thirty two hundred mega hertz बता दिया शायद मैंने। Five hundred twelve G B की gen three N V M S S D, one slot इसके अंदर मिल जाता है, Windows eleven, ninety watt hour की बैटरी, गुड थर्मल्स हैं, मतलब टफ के अंदर आपको बैटरी बहुत बढ़िया मिलती है, नाइन्टी वाट आवर की बैटरी, और इतनी बैटरी आपको अभी तक मिल नहीं रही थी किसी लैपटॉप के अंदर। टफ नहीं देना शुरू करिए नाइन्टी वाट आवर की बैटरी, तो बेहतरीन लैपटॉप है एकदम, स्टडी काफ़ी ज़्यादा है और बिल्ड इसकी एकदम ड्यूरेबल सॉलिड होती है, तो मन करे तो ज़रूर चूज़ करना, बढ़िया लैपटॉप है। नेक्स्ट लैपटॉप चूज़ किया है एच पी विक्टस। ये उन लोगों के लिए रख दिया है मैंने जिन लोगों को hundred percent S R G B वाला डिस्प्ले चाहिए होता है, तो उनके लिए ज़्यादा अच्छा है। इसका प्राइस जो है वो हंड्रेड के के आसपास रहेगा और Ryzen seven fifty eight hundred H, आठ कोर सोलह thread, R T X thirty sixty, ninety five watt की टी जी पी है इसकी, पंद्रह पॉइंट छः डिस्प्ले है, one forty four hertz, hundred percent R G B जैसा मैंने आपको बताया, थ्री हंड्रेड निट्स करीब जा रही होगी इसकी रेंज। सोलह G B D D R four thirty two hundred mega hertz वाली रैम है, थर्टी टू जी बी तक बढ़ाई जा सकती है। फाइव हंड्रेड ट्वेल्व जी बी की gen three N V M S S D है, एक स्लॉट है इसके अंदर एक्स्ट्रा बढ़ाने के लिए। विंडोज़ इलेवन मिल जाती है, सेवेंटी वाट आवर की बैटरी है, बैटरी भी ठीक ठाक है इस लैपटॉप की और इस प्राइस रेंज में काफ़ी बढ़िया लैपटॉप है। तो टफ का मन करे उसे चूज़ करना, इसका मन करे इसे चूज़ करना। आ, ये लैपटॉप जो है बिल्ड में टफ के बराबर तो नहीं हो सकता, ऑब्वियस सी बात है, लेकिन जो है डिस्प्ले अच्छी मिल रही है आपको, तो वो एक सीन हो सकता है कि आप इसे चूज़ करो। अब चलते हैं हम अपने नेक्स्ट लैपटॉप पे। नेक्स्ट लैपटॉप यहाँ हमने चूज़ किया है स्ट्रिक्स का जी सेवनटीन। तो स्ट्रिक्स के जी सेवनटीन में क्या मिल जाता है आपको, Ryzen seven sixty eight hundred H, आठ कोर सोलह थ्रेड वाला बेहतरीन प्रोसेसर मिल जाता है, नाइन्टी फाइव थाउजेंड इसका प्राइस है। उन लोगों के लिए रखा है ये लैपटॉप जिनको थोड़ा प्रीमियम चाहिए, ठीक है, प्रीमियम वालों के लिए ही है। ये मत बोलने लग जाना कमेंट सेक्शन में कि थर्टी फिफ्टी रिकमेंड कर रहे हो नाइन्टी फाइव थाउजेंड में ये वो। भाई प्रीमियम लोगों के लिए है, लैपटॉप प्रीमियम है। जब लैपटॉप प्रीमियम होता है तो उसके डिज़ाइनिंग में अच्छा खासा पैसा खर्च हो जाता है और बहुत ज़्यादा दिमाग लग जाता है कंपनी का, इसलिए कंपनी जो है थोड़ा महंगा कर देती है। <laughs> सेवनटीन पॉइंट थ्री इंच का जो जिन लोगों को थोड़ा बड़ा डिस्प्ले वाला लैपटॉप चाहिए तो उनके लिए है। One forty four hertz refresh rate, I P S, forty five percent N T S C, mux switch इसके अंदर मिल जाता है, display hundred percent S R G B. इस प्राइस रेंज में इसमें स्ट्रिक्स में तो नहीं मिलने वाली है। Eight G B D D R five forty eight hundred mega hertz RAM. हाँ लैपटॉप है बड़ा प्रीमियम, और डिस्प्ले जो है ऐसी इतनी कोई गए गुजरी डिस्प्ले नहीं होती है इस लैपटॉप के अंदर। डिस्प्ले भी 45 परसेंट एन होती है, बट थोड़ी अच्छी क्वालिटी की डिस्प्ले यूज़ करी जाती है। 512 ट्वेल्व जी की gen four S S D, ninety watt hour की बैटरी, विंडोज़ 11 किलर चॉइस है, एकदम एकदम बढ़िया बेहतरीन लैपटॉप। नेक्स्ट लैपटॉप हमने चूज़ करा है acer nitro 5। क्या रीज़न है इसे चूज़ करने का? बहुत इफेक्टिव प्राइस पे आ रहे हैं ये वाला laptop. I five twelve generation processor, बारह कोर सोलह थ्रेड, चार परफॉर्मेंस, चार आठ ही कोर्स, बेहतरीन परफॉर्मेंस है इन लैपटॉप की, बेहतरीन परफॉर्मेंस, तो इस वजह से चूज़ किया गया है। अभी कुछ एक आध छोटा मोटा ड्रॉबैक भी है, वो भी बताते हैं आपको। R T X thirty fifty ninety five watt की टी जी पी वाला इसके अंदर ग्राफिक कार्ड लगा हुआ है, पंद्रह छः का डिस्प्ले है, one forty four hertz, I P S display है, कलर्स बढ़िया हैं, eight G B D D R four thirty two hundred mega hertz वाली रैम मिल रही है, थर्टी टू जी बी तक बढ़ा सकते हो। Five hundred twelve G B की gen four N V M E S S D मिल जाती है, एक एस एस डी मिल रही है, एक टी बी के हार्ड डिस्क मिल रही है, मतलब एस एस डी नहीं मिल रही है, खाली स्लॉट मिल रहा है, एक हार्ड डिस्क का खाली स्लॉट मिल रहा है। फिफ्टी सेवन वाट आवर की बैटरी है, ये कहीं ना कहीं ड्रॉबैक है, थोड़ा सा लैपटॉप जो है बैकअप के मामले में थोड़ा सा फीका है, करीब दो घंटे का ही आपको बैटरी बैकअप देगा। और इस प्राइस रेंज के जितने भी लैपटॉप हैं जिनमें भी इस तरह की बैटरी कम पचास साठ वाट आवर के आसपास देखने को मिलती है, वो ऐसा ही बैटरी बैकअप निकालते हैं। गेमिंग लैपटॉप से आप ज़्यादा बैटरी बैकअप एक्सपेक्ट करा भी मत करा करो जब तक कि आप एक टफ लैपटॉप नहीं खरीद रहे हो, क्योंकि उसके अंदर ही आती है नाइन्टी वाट आवर की बैटरी। तो विंडोज़ इलेवन मिल रही है, सारे लैपटॉप्स के अंदर विंडोज़ इलेवन मिल जाएगी। थंडरबोल्ट फोर मिल रहा है, बहुत बढ़िया लैपटॉप है, इस प्राइस रेंज में बिल्कुल बाय करने के लायक है। नेक्स्ट लैपटॉप पे चलते हैं। नेक्स्ट लैपटॉप हमने टफ का डैश वाला लिया है, थोड़ा नयापन आपको मिल जाए, कुछ नई चॉइस मिल जाए, उस हिसाब से मैंने चूज़ किया है। एट्टी थ्री थाउजेंड इसका प्राइस है। I five twelve four fifty H processor है, आठ कोर बारह थ्रेड वाला, और four performance four E cores मिलते हैं इसके अंदर। R T X thirty fifty seventy five watt की टी जी पी है। थोड़ा सा कॉम्प्रोमाइज़ लैपटॉप है, लेकिन पतला भी है, हल्का भी है और थोड़ा सा बढ़िया फील भी देगा आपको, तो उसी हिसाब से ये लैपटॉप है। बाकी बैटरी वैटरी भी बढ़िया मिल रही है, अभी बताता हूँ सब कुछ आपको। 15.6 inch full H D display, वही नॉर्मल वाला सबकी तरह, eight G B RAM, forty eight hundred mega hertz वाली है, D D R five latest है, ये बढ़िया बात है। थर्टी टू जी बी तक बढ़ाई जा सकती, five hundred twelve G B की gen three N V M E S S D मिल जाती है, एक एम टी स्लॉट मिल जाता है, सेवेंटी सिक्स वाट आवर की बैटरी है, ये बहुत बढ़िया बात है। बैटरी बैकअप बहुत बेहतरीन मिलेगा। विंडोज़ इलेवन है, मक स्विच इसके अंदर आपको मिल जाता है। अब देखिए टफ सीरीज़ आपको मक स्विच ऑफर कर रही है, कुछ नए फीचर्स लेकर के आई है, थोड़ा सा डिज़ाइन को एनहेंस कर लेके आई है, तो इसीलिए इन लोगों ने थोड़े थोड़े से प्राइस भी बढ़ा लिए हैं। और आई फाइव ट्वेल्व जनरेशन अपने आप में कहर है। हालांकि ये नाइट्रो वाले के बराबर तो परफॉर्मेंस नहीं निकाल पाएगा, क्योंकि उसके अंदर ट्वेल्व फाइव हंड्रेड एच है और इसके अंदर फोर फिफ्टी एच है, थोड़ा सा कॉम्प्रोमाइज़ प्रोसेसर है, बट ये जितनी परफॉर्मेंस निकाल के दे रहा है, अभी तक लैपटॉप दे भी कहाँ रहे थे इतनी परफॉर्मेंस इस प्राइस रेंज में। तो लैपटॉप एकदम चूज़ कराया जा सकता है, मन बन रहा है। थंडरबोल्ट फोर भी मिल जाता है, मतलब काफ़ी प्रीमियम प्रीमियम फीचर्स इस प्राइस रेंज में कभी नहीं मिलते थे। थंडरबोल्ट कभी नहीं मिलता था, मक स्विच कभी नहीं मिलता था, ठीक है।
तो ये बढ़िया बात है। सिंगल बैकलिट कीबोर्ड है, एक ईयर का मैकेफी एंटीवायरस भी मिल जाता है और बेहतरीन लैपटॉप है, चूज़ कर सकते हो आराम से इस प्राइस रेंज में। नेक्स्ट लैपटॉप हमने चूज़ किया है nitro 5। क्या है रीज़न? वही लैपटॉप है सेम टू सेम। इसके अंदर क्या है, फाइव हंड्रेड ट्वेल्व जी बी की एस एस डी मिलती है और उसके अंदर क्या थी, एस एस डी के साथ में वन टी बी की हार्ड डिस्क भी थी। मतलब क्या, फाइव हंड्रेड ट्वेल्व जी बी की एस एस डी और हार्ड डिस्क थी एट्टी फाइव थाउजेंड में, और उसके अंदर खाली एस एस डी है और बाकी सब कुछ सेम है, कोई डिफरेंस नहीं है। तो एट्टी थाउजेंड का ये है, इसे चूज़ करो चाहे उसे चूज़ करो। और बाकी जो और रिलेवेंसी वाले लैपटॉप होंगे ना वो भी मैं डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा, छोड़ूंगा कुछ भी नहीं, जिससे कि आपको बिल्कुल भी लैपटॉप बाय करने में दिक्कत कोई नहीं आए। नेक्स्ट लैपटॉप चूज़ करा है डेल का जी फिफ्टीन पचपन पंद्रह। क्या रीज़न है इसे चूज़ करने का? I five eleven four hundred H processor, छः कोर बारह थ्रेड वाला, एट्टी थाउजेंड इसका प्राइस है। इसे चूज़ करने का रीज़न है thirty fifty T I, ninety five watt की टी जी पी वाला प्रोसेसर। पता है मुझे, ये मत बोलना यार कोई कि इलेवन जनरेशन क्यों सजेस्ट कर रहे हो। देखो सजेशन करने का रीज़न ये है, परफॉर्मेंस अच्छी है, चार पाँच साल भी कटवा देगा, बहुत तेज़ प्रोसेसर है, ऐसा गेमिंग में भी बहुत बेहतरीन परफॉर्मेंस देता है। थर्टी फिफ्टी टी आई भी इस लैपटॉप के अंदर, तो और ऊपर से डेल भी है, डेल के लैपटॉप वैसे ही थोड़े से महंगे रहते हैं, कोई मक स्विच नहीं मिलता इसके अंदर आपको, लेकिन लैपटॉप बहुत बढ़िया है। Sixteen G B D D R four उनतीस सौ तैंतीस मेगा हर्ट्ज़ वाली रैम, थर्टी टू जी बी तक बढ़ाई जा सकती है। फाइव हंड्रेड ट्वेल्व जी बी की gen three N V M S S D, Windows eleven, M S O nineteen मतलब माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस नाइनटीन वाला मिल रहा है। फिफ्टी सिक्स वाट आवर की बैटरी, गुड थर्मल्स हैं एकदम, और बहुत प्रीमियम बैकअप दे लैपटॉप है, मतलब बैकअप क्या बोल रहा हूँ मैं। इसके अंदर आपको एक साल की प्रीमियम सपोर्ट भी मिल जाती है, मतलब टेक्नीशियन घर पे आएगा, ठीक करके जाएगा, कोई तीन पाँच नहीं करेगा। नेक्स्ट लैपटॉप चूज़ करा है एच पी का विक्टस। क्या रीज़न है चूज़ करने के पीछे? इसका प्राइस पचहत्तर हज़ार में मिल रहा है। एट्टी थाउजेंड में जो अभी मिलता रहता था एक hundred percent S R G B वाली डिस्प्ले के साथ, वो मैं नहीं रिकमेंड करा। आ, मिल जाएगा तो मैं डाल दूंगा डिस्क्रिप्शन में, मुझे दिखा नहीं वो, तो ये वाला भी मैं रिकमेंड कर रहा हूँ। क्यों रिकमेंड कर रहा हूँ? Ryzen seven fifty eight hundred H, आठ कोर सोलह थ्रेड वाला बेहतरीन प्रोसेसर है इसके अंदर। R T X thirty fifty seventy five watt की टी जी पी है, और नॉर्मल डिस्प्ले जो इस प्राइस रेंज मिल जाती है वही same RAM thirty two hundred mega hertz, five hundred twelve G B की S S D, Windows eleven, seventy watt hour battery, Microsoft Office twenty one, बढ़िया थर्मल्स हैं, लेने लायक लैपटॉप है इस प्राइस रेंज में। नेक्स्ट लैपटॉप हम चूज़ कर रहे हैं A seventeen twenty twenty two, latest laptop है। क्या क्या मिलता है इसके अंदर? फोर्टी एट हंड्रेड एच, आठ कोर सोलह थ्रेड, पता है आपको, बहुत टाइम से रिकमेंड कर रहा हूँ मैं ये लैपटॉप, पचहत्तर हज़ार में मिल रहा है ये। R T X thirty fifty seventy five watt की इसकी टी जी पी है, और फिफ्टीन पॉइंट सिक्स इंच ऐसी ऐसी डिस्प्ले है इसके अंदर, और सिक्सटीन जी बी रैम है। तो कुछ लोगों को लग रहा होगा ना पचहत्तर हज़ार में क्यों है भाई, सिक्सटीन जी बी रैम इसके अंदर है, तो वैसे भी देखो एट जी बी वाला लैपटॉप बाय करोगे रैम बढ़वानी पड़ेगी, इसमें आपको क्या है बड़ी बड़ाई मिल रही है, झंझट नहीं है कोई, तो आप इसे भी बाय कर सकते हो। मतलब इसे ही रिकमेंड कर रहा हूँ मैं तो, बल्कि पचहत्तर हज़ार की रेंज में कि इसी लैपटॉप को बाय करना, इसे छोड़ के कुछ और लेना मत, ठीक है, ऐसी रिकमेंडेशन है मेरी। ए सेवनटीन नहीं, मतलब अगर आपको ए फिफ्टीन में भी सिक्सटीन जी बी रैम मिल जाती है और इस प्राइस के आसपास प्राइस मिल जाता है तो ज़रूर बाय करना चाहिए। बाकी इसके अंदर five hundred twelve G B की N V M E S S D मिल जाती है, एक स्लॉट भी मिल जाता है बढ़ाने के लिए, Windows eleven, ninety watt hour battery, battery तो यू एस बी है ही टफ की, और वेरी स्टडी लैपटॉप है, बिल्कुल कोई दिक्कत नहीं आएगी और ड्यूरेबल बिल्ड है, बिल्कुल चूज़ करना चाहिए आपको इस प्राइस रेंज में लैपटॉप। अब चलते हैं नेक्स्ट लैपटॉप की तरफ। ये ए फिफ्टीन है, टफ सीरीज़ का ही। इतने सारे यहाँ पे इसलिए हैं क्योंकि वेरिएंट हैं अलग अलग काफ़ी सारे, ठीक है। तो लैपटॉप तो बेसिकली डेल और ये वाले ही हैं, बट यहाँ पे वेरिएंट काफ़ी सारे हैं, तो उस हिसाब से जो है मैंने ऐड कर दिए हैं कि किसी का ये मन बन रहा है ये ले ले, वो मन बन रहा है वो ले ले। बहत्तर हज़ार इसका प्राइस है, Ryzen forty eight hundred H, आठ कोर सोलह थ्रेड, थर्टी फिफ्टी, fifteen point six inch, वही सेम से स्पेसिफिकेशन है, आठ जी बी रैम मिलती है इसके अंदर। बहुत से लोग सोच रहे होंगे ये सेवनटीन और फिफ्टीन में क्या डिफरेंस है। डिफरेंस खाली क्या होता है, बड़ी डिस्प्ले का होता है और कोई डिफरेंस नहीं होता है, और थोड़े से थर्मल्स बेटर होते हैं जो बड़ा लैपटॉप होता है उसका, मतलब सेवनटीन इंच वाला, और बाकी कोई डिफरेंस नहीं होता है, पूरा चैसी वैसी क्वालिटी वालिटी सब वैसी रहती है। फाइव हंड्रेड ट्वेल्व जी बी की gen three N V M S S D, एक slot, Windows eleven, ninety watt hour battery, बढ़िया थर्मल्स, बहुत स्टडी है, ड्यूरेबल बिल्ड है, एकदम बढ़िया लैपटॉप है। डेल जी फिफ्टीन भी रिकमेंड करा जा रहा है इसी प्राइस रेंज में, और सत्तर हज़ार के आसपास इसका प्राइस चल रहा है अभी। और fifty six hundred H processor, छः कोर बारह thread, R T X thirty sixty graphic card, thirty fifty sorry, और नाइन्टी वाट की टी जी पी एस की। टी जी पी बहुत अच्छी होती है डेल वाले लैपटॉप्स की, मतलब नाइन्टी वाट आ रही होती है, मगर बाकी लैपटॉप्स में जनरली ऐसी टी जी पी मिलती नहीं है। पंद्रह पॉइंट छः inch display, ninety twenty by thousand eighty P, one twenty hertz refresh rate, ढाई सौ निट्स ब्राइटनेस, नो कोई मक स्विच नहीं है इस लैपटॉप के अंदर। एट जी बी वही सेम जी RAM, five hundred twelve G B S S D और विंडोज़ इलेवन, माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस नाइनटीन मिल जाता है free, fifty six watt hour की बैटरी मिल जाती है, बढ़िया थर्मल्स हैं और प्रीमियम लैपटॉप है, ठीक है। तो इस प्राइस रेंज में बाय करने का मन करे डेल वाला तो ले सकते हो। नेक्स्ट चूज़ किया मैंने nitro 5, ये भी मुझे अच्छा लगता है इस प्राइस रेंज में। इसका जो प्रोसेसर है वो बहुत ताकतवर है, इलेवन फोर हंड्रेड है, छः कोर बारह थ्रेड वाला। तो ये गेमिंग जो है बहुत बढ़िया परफॉर्मेंस निकालता है गेमिंग में। सिक्सटी एट थाउजेंड इसका प्राइस है, मतलब सिक्सटी एट थाउजेंड में ये वाला प्रोसेसर मिलना अपने आप में बढ़िया बात लगती है मुझे। R T X thirty fifty graphic card है, सेवेंटी फाइव वाट की टी जी पी है, fifteen point six inch display, वही नॉर्मल सा डिस्प्ले, कोई मक स्विच नहीं है। Eight G B RAM, five hundred twelve G B S S D, Windows eleven, Microsoft Office nineteen, fifty seven watt hour battery, बढ़िया थर्मल्स। लैपटॉप एकदम रिकमेंडेड है, मन करे ज़रूर लेना। नेक्स्ट लैपटॉप पे चलते हैं। नेक्स्ट लैपटॉप हमने चूज़ किया है लीजन का फाइव। क्या क्या मिल जाता है इसके अंदर आपको? 15.6 इंच का वही डिस्प्ले, कॉमन सा डिस्प्ले जो इस प्राइस रेंज में मिलता है। 68 के प्राइस है इसका। इस प्राइस रेंज में सबसे ज़्यादा रिकमेंड लैपटॉप तो मैं यही बोलूँगा आपको। I five ten five hundred H processor, छः कोर बारह थ्रेड, नया वेरिएंट ये लीजन वालों ने निकाला है ये। R T X thirty fifty, four G B V RAM, ninety five watt की T G P, eight G B RAM और वही कॉमन सी रैम है, five hundred twelve G B S S D, seven twenty P H D webcam, sixty watt hour battery, ultimate laptop है एकदम, और बढ़िया कूलिंग सिस्टम वगैरह सब कुछ इसके अंदर आपको मिल जाता है, तो लेना चाहिए आपको वो लैपटॉप। नेक्स्ट लैपटॉप पे आ गए हैं मैं एकदम से जंप करके। इस लैपटॉप के अंदर क्या क्या मिलता है आपको? 15.6 इंच का डिस्प्ले है। प्राइस इस लैपटॉप का रहता है करीब करीब आपका सिक्सटी थाउजेंड के आसपास। तो सिक्सटी सिक्सटी थाउजेंड में ये आपको 15.6 इंच का डिस्प्ले देता है। एक्चुअली मेरा थोड़ा सा गला ख़राब हो रहा है तो इस वजह से बिल्कुल भी जो है बोल नहीं पा रहा हूँ मैं, बट कोशिश कर रहा हूँ बोलने की। तो जो प्रोसेसर है वो काफ़ी अच्छा है इस प्राइस रेंज में, और ये कोई फुल फ्लेजेड गेमिंग लैपटॉप नहीं है। इसका मैंने कंपैरिजन किया है एस्पायर सेवन से, आई बटन में पिन कर दूंगा, देख लेना। बहुत बढ़िया कंपैरिजन मैंने बनाया है, बहुत मेहनत करी है उस कंपैरिजन में, ठीक है। R T X twenty fifty graphic card, four G B V RAM. फिर से बोल रहा हूँ, कोई फुल फ्लेजेड गेमिंग लैपटॉप लेना चाहता है तो जो गेमिंग लैपटॉप मैंने रिकमेंड करें वो ले, और ये जो है थोड़ा सा हल्का लैपटॉप होता है तो किसी को हल्का चाहिए तो हल्का वाला ले। Eight G B RAM, D D R four thirty two hundred megahertz, five hundred twelve G B gen three S S D, बढ़िया है एकदम। और इसके अंदर जो ग्राफिक कार्ड शायद मैंने पता नहीं बताया नहीं बताया, ट्वेंटी फिफ्टी जो ग्राफिक कार्ड है वो नया लॉन्च हुआ है और बढ़िया परफॉर्मेंस निकाल रहा है अपनी प्राइस रेंज में। बहुत बेहतरीन तो नहीं है, लेकिन जो एम एक्स वाले और आयरिस एक्सी वाले होते हैं ना, उनसे बढ़िया देता है ये परफॉर्मेंस, और काफ़ी बढ़िया देता है उनसे। इस प्राइस में थंडरबोल्ट फोर भी मिल जा रहा है, फिफ्टी वाट आवर की बैटरी मिल जा रही है, एल्यूमिनियम टॉप मिल रहा है इसके अंदर, 1.8 के जी का लैपटॉप है और बैकलाइट कीबोर्ड है, बिल्कुल रिकमेंडेड है, लेना चाहिए आपको। प्राइस देखो अब कहाँ से निकल गया है। नेक्स्ट लैपटॉप हमने चूज़ किया है acer nitro 5। इसके अंदर क्या क्या मिल जाता है आपको? I five eleven four hundred H processor, छः कोर बारह थ्रेड, फिफ्टी नाइन थाउजेंड में ये बहुत रिकमेंडेड लैपटॉप है। सारे फीचर्स आपकी स्क्रीन पे हैं, आप खुद पढ़ लेना। ये इस प्राइस रेंज में बेस्ट लैपटॉप है। नेक्स्ट लैपटॉप पे आ गए हैं, ये है A one five twenty twenty two, most recommended laptop है ये इस प्राइस रेंज में, पचपन हज़ार रुपये में, और बिल्कुल आपको ये बाय करना चाहिए। छियालीस सौ एच प्रोसेसर है। इस लैपटॉप को मैं सबसे सबसे ज़्यादा रिकमेंड करने का रीज़न ये है, इसके अंदर है नाइन्टी वाट आवर की बैटरी, और इस प्राइस रेंज में कोई भी और लैपटॉप नाइन्टी वाट आवर की बैटरी नहीं देता है, ठीक है। तो ये रीज़न है इसे चूज़ करने का। और गेमिंग लैपटॉप के अंदर भाई बैटरी अगर बढ़िया मिल जाए तो चार चांद लग जाते हैं लैपटॉप पे। बाकी सारे फीचर्स आप अपनी स्क्रीन पे पढ़ लेना, कॉमन से ही है, कुछ ज़्यादा भयंकर स्पेशल नहीं है, लेकिन लैपटॉप बहुत बढ़िया है इस प्राइस रेंज में। नेक्स्ट लैपटॉप मैंने IDEAPad Gaming 3 लिया है।
इसको चूज़ करने का रीज़न है इसका प्राइस वाइस और उन लोगों के लिए चूज़ करा है जो लोग बहुत ही दबे कुचले बजट के साथ आते हैं, बिल्कुल भी एक्सटेंड नहीं कर पाते अपना बजट, तो वो लोग आई फाइव इलेवन जनरेशन के साथ में इस लैपटॉप को बाय कर सकते हैं। कॉमन से फीचर है जो इस प्राइस रेंज में मिलने चाहिए, सब मिलते हैं और बिल्कुल रिकमेंडेड लैपटॉप है। नेक्स्ट लैपटॉप है IDEAPAD Gaming 3। इसके अंदर जो भी फीचर्स हैं वो पचास हज़ार के हिसाब से ठीक है। पचास हज़ार से ज़्यादा का मिले ये लैपटॉप तो मत लेना। अभी इसका प्राइस पचपन के के आसपास चल रहा है, मगर वो कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। आपको पचास का पड़े तब आप लेना, अदरवाइज मत लेना, ठीक है। उन लोगों के लिए ये लैपटॉप जिन लोगों को बहुत ही ज़्यादा दबे हुए बजट के साथ हैं, पचास हज़ार से बिल्कुल ऊपर नहीं बढ़ा सकते अपना बजट, तो वो लोग इस लैपटॉप को बाय करें। बाकी सारे फीचर्स बहुत अच्छे हैं। तो ये वो सारे लैपटॉप थे जो मुझे रिकमेंड करने थे आपको इस प्राइस रेंज में। तो सारे लैपटॉप मैंने रिकमेंड कर दिए हैं, सबके बेस्ट बाय लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे, वहाँ से बाय करेंगे। चैनल को थोड़ा सपोर्ट कर पाएंगे हम और अच्छे रिव्यूज़ ला पाएंगे फ्यूचर में भी। और हमारा हार्डवर्क जो है, कोशिश कर रहे हैं हम ज़्यादा से ज़्यादा कंटेंट बनाने की। अभी एक दो लैपटॉप के रिव्यूज़ भी हो गए हैं तो वो भी हम लेके आएंगे जल्दी जल्दी। प्यार बनाए रखिए अपना चैनल पे, वो सबसे ज़्यादा ज़रूरी है। कोई भी क्वेरी आ रही है, कुछ आ रहा है दिमाग में, नीचे कमेंट ज़रूर कीजिएगा। मिलते हैं आपसे अपने नेक्स्ट वीडियो में बढ़िया टॉपिक के साथ। तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद।